हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 24 जनवरी से लेकर 30 जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
चलिए वर्गोज़ आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं knight of emotions reverse and isolation. और देखिए आइसोलेशन का कार्ड एक हर्ट एनर्जीज़ की बात करता है, उदासी की बात करता है, कहीं चीटिंग की भी बात करता है। और ये वीकली रीडिंग है तो बहुत बड़ा कोई मसला या बहुत बड़ा कोई इशू नहीं रह रहा है, लेकिन फिर भी देखिए मन ही मन आप 100% महसूस करते हुए नहीं दिख रहे हैं किसी चीज़ को लेकर, या फिर इन जनरल भी एक उदासी रहती हुई दिख रही है। तो देखिए वर्गोज़, हम सबकी ही लाइफ में ऐसे फेजेस आते हैं, ज़िंदगी सिर्फ खुशियाँ ही नहीं हैं, लेकिन जब हम उदास होते हैं किसी भी चीज़ को लेकर तो कैसे हम चीज़ों को डील करते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कितनी जल्दी हम इन एनर्जीज़ में से अपने आप को निकालते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो देखिए इस चीज़ का ख्याल या फिर इस चीज़ की चेकिंग इस वीक आप ज़रूर करें। और देखिए यहाँ पर सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं इस उदासी के, इस परेशानी के। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जितना प्रॉफिट आपने अपने प्रोफेशनल फ्रंट में एक्सपेक्ट किया था उतना प्रॉफिट आपको नहीं हो रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी किस्म का नुकसान हो रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी इंसान से आपको किसी चीज़ की एक्सपेक्टेशन थी और कहीं उधर से वैसा रिस्पांस नहीं मिल रहा है। तो देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं कहती जा रही हूँ, लेकिन ओवरऑल ये कार्ड कहता है कि आप मन ही मन थोड़ा सा उदास, थोड़ा सा हर्ट रहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए सरफेस लेवल के लिए नाइट ऑफ इमोशंस रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप ओवर इमोशनल, ओवर सेंटिमेंटल भी अगेन चीज़ों को लेकर हो रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपने एक ख्वाब देखा था, आपने एक विजन बनाया था स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट के लिए या फिर किसी भी लाइफ के एरिया के लिए, और इस वीक आपको ऐसा लग रहा है कि भाई वो ख्वाब पता नहीं आपका पूरा हो पाएगा या नहीं हो पाएगा।
और इसी वजह से आप उदास भी हो रहे हैं। तो देखिए, जो भी हो, आपने अपनी सेल्फ टॉक की चेकिंग करनी है, क्योंकि जब भी, भी हम परेशान हो रहे होते हैं हमारी सेल्फ टॉक नेगेटिव होती है और जब हम इस सेल्फ टॉक को पॉजिटिव कर लेते हैं तो हम बहुत आसानी से इन चीज़ों से अपने आप को बाहर निकालते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कि इस चीज़ की चेकिंग करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं four of voices reverse and consciousness. तो देखिए, दोनों ही कार्ड सोर्ड्स के हैं। इनफैक्ट यहाँ पे चार में से तीन कार्ड सोर्ड्स के हैं। तो आप इन जनरल ही चीज़ों को लेकर ज़्यादा लॉजिकल होते हुए दिख रहे हैं, माइंड से आप चीज़ों को ज़्यादा डील करते हुए दिख रहे हैं। और स्पेसिफिकली देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए देखें तो सरफेस लेवल पे कहीं आप चीज़ों से विड्रॉ कर रहे हैं, आप एक्टिवली किसी भी चीज़ में अपने आप को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। और यहाँ पे भी सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पीछे आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी और इस वीक आप थोड़ा सा आराम करना चाह रहे हैं। और देखिए यहाँ पे कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि आप वेकेशन पे जाना चाह रहे हैं या जा रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि फ़िज़िकली आप बहुत ग्रेट नहीं फील कर रहे हैं और इसीलिए आप थोड़ा सा आराम करना चाहते हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि सब चीज़ों से विड्रॉ करके आप थोड़ा सा अपने साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, आप थोड़ा सा अपने ऊपर फोकस करना चाहते हैं। जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, उस पर रिफ्लेक्ट करके एक स्ट्रैटेजी, एक प्लानिंग आप बनाना चाह रहे हैं, एक क्लैरिटी आप लाना चाह रहे हैं, या फिर एक क्लैरिटी आपको आ रही है कि आपको अपने पर्सनल फ्रंट से क्या चाहिए है और आपको क्या करना है, कैसे उसको अचीव करना है। और इन्हीं सब चीज़ों के बारे में आप सोचते हुए या फिर इन्हीं सब चीज़ों पे आप फोकस करते हुए दिख रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है नेवर एंडिंग स्टोरी। तो देखिए आप लोगों के लिए फोर में से थ्री कार्ड सोर्ड्स के थे और सोर्ड्स के कार्ड कहीं माइंड से चीज़ों को डील करने की बात करते हैं और गाइडेंस का कार्ड भी कहीं माइंड की ही बात करता है। ये कार्ड कहता है कि अगेन हमारा माइंड बहुत बहुत एक्सपर्ट है स्टोरीज़ बनाने में। और देखिए कितनी बारी होता है ना कि हम अपने ही माइंड की क्रिएट करी हुई स्टोरी में गुम हो जाते हैं और रियलिटी से हम कनेक्ट खो देते हैं। जैसे कि अगर किसी इंसान की इमेज हमारे माइंड में बहुत ही गलत है, वो कोई अच्छा काम भी करेंगे ना तो हम उनको गलत ही लाइट में देखेंगे। और किसी इंसान की इमेज अगर सही है, वो कुछ गलत भी करेंगे ना तो हमें सही ही लगेगा। और देखिए ऐसे ही जो सच होता है, कितनी बारी अगेन हम उससे कनेक्ट खो देते हैं और इसी बेसिस पे जब हम डिसीजंस लेते हैं, चॉइसेस लेते हैं, तो हमारे डिसीजंस, हमारे चॉइसेस रॉन्ग होते हैं और फिर हम परेशान होते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस कार्ड की गाइडेंस आपके लिए यही है कि जो भी आपके माइंड में एक इमेज है किसी भी सिचुएशन, किसी भी इंसान के लिए, आप उससे थोड़ा सा ऊपर उठ के चीज़ों को देखें। आप कहीं सच से वाकिफ़ हों, आप कहीं रियलिटी से कनेक्ट अपना बनाएं, कोई भी डिसीजन, कोई भी चॉइस लेने से पहले। एंड Astrology से आप लोगों के लिए the south node का कार्ड है और देखिए साउथ नोड कहीं Astrology में केतु ग्रह होता है, तो इसके हिसाब से मैं आपको यही कहूँगी कि इस वीक अगर आप ब्राउन, ग्रे, ब्लैक या फिर जो भी डार्क शेड्स होते हैं उनको अवॉइड करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए इस वीक रहेगा थर्सडे। तो ये था वो गोज़ आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।